नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. जो 11 वीडियो पहले दिया था mixing mastering का, आ, बहुत सारा लोगों ने देखा है, कमेंट भी किया है। तो हम कमेंट कुछ पढ़ रहा था, जैसे कि आ, किस टाइप का कमेंट लोगों ने किए हैं, तो उसके ऊपर थोड़ा सा सॉल्यूशन हम थोड़ा बोलना चाहते हैं। तो देखिए, कुछ कुछ कमेंट जो है एकदम सिंपल सा कमेंट है, रिकॉर्डिंग क्यों नहीं नहीं ले रहा है। मतलब रिकॉर्डिंग हम लोग तभी कर पाएंगे जब ठीक से हम लोग चैनल को सेटिंग करेंगे। जैसे कि हम एक ऑडियो ट्रैक ले लिया, एक नंबर ऑडियो ट्रैक ले लिया, तो अभी हम रिकॉर्ड चालू करते हैं। रिकॉर्ड करने का टाइम पर रिकॉर्डिंग को ऑन करना पड़ता है, रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया, इस इधर रिकॉर्ड चालू कर देता है, रिकॉर्डिंग नहीं ले रहा है। तो क्यों नहीं ले रहा है, इसका थोड़ा सा सॉल्यूशन हम बोल रहे हैं। जैसे कि ये देखिए, कोई हम बात कर रहा है मगर रिकॉर्डिंग नहीं ले रहा है, नहीं ले रहा है। तो पहला पॉइंट जो है, स्टूडियो के अंदर ऑडियो कनेक्शन, ऑडियो कनेक्शन से पहले आप लोगों को स्टूडियो सेटअप में जाना पड़ेगा। जैसे कि जो आप लोगों का पास जो कार्ड है, जैसे कि हमारा पास जो मोटू कार्ड है, मोटू हम सिलेक्ट करके रखा है, तो इसीलिए इसका जितना सारा चैनल है सब दिखा रहा है। एक नंबर पॉइंट। दो नंबर पॉइंट क्या है, अगर मोटू नहीं दिखा रहा, मतलब आपका जो साउंड कार्ड जो आपने ख़रीदा है, अगर वो साउंड कार्ड नहीं दिखा रहा है तो ऑडियो सिस्टम में जाइए, इधर से लिस्ट में आप लोगों का साउंड कार्ड मिल जाएगा। अगर उसका ड्राइवर इंस्टॉल्ड है तो, ड्राइवर अगर नहीं इंस्टॉल्ड, जैसे कि आप लोग साउंड, अभी तो ड्राइवर इंटरनेट से डाउनलोड करना पड़ता है, किसी का कोई भी साउंड कार्ड का साथ सीडी और डीवीडी नहीं आते, तो इंटरनेट से डाउनलोड करके आप लोगों को करना पड़ेगा, एक नंबर। तो उसका साथ जो ऑडियो ड्राइवर कनेक्टेड है, पर्टिकुलरली ऑडियो ड्राइवर इंस्टॉल करने के बाद आप लोग को आप लोगों को केबल फिट करना पड़ेगा। मतलब ये जो आप लोगों का साउंड कार्ड है, साउंड कार्ड से जो यूएसबी केबल है उसका आपका सीपीयू सीपीयू का पीछे में लगाना पड़ेगा, फ्रंट में लगाने से होगा नहीं, यूएसबी टू में नहीं तो यूएसबी थ्री में लगाना पड़ेगा। ये हो गया एक बात। लगाने के बाद ये एडजस्ट हो जाएगा, पर्टिकुलर इसका कंट्रोल पैनल आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों को जाना पड़ेगा ऑडियो कनेक्शन। ऑडियो कनेक्शन में देखिए जो इनपुट सेक्शन है, जो जगह से रिकॉर्डिंग होता है, पर्टिकुलर ये जो इंसर्ट सेक्शन है, इन इंसर्ट इनपुट कोई भी बोल सकते हो, इसमें वन और टू दिया हुआ है। जैसे कि एक हमारा two in two out sound card है, एक नंबर लेफ्ट साइड में एक है और राइट में दो है। तो अभी हम इसमें देखिए कौन सा सिलेक्टेड है, जो जगह ज़्यादातर लोग गड़बड़ करते हैं, पर्टिकुलरली ये जगह गड़बड़ करते हैं। इसमें देखिए टॉक बैक सिलेक्ट किया हुआ है, तो टॉक बैक अगर सिलेक्ट किया हुआ है तो रिकॉर्डिंग हो नहीं होगा, तो इसको हम लेफ्ट कर देते हैं, क्योंकि लेफ्ट कनेक्शन में लेफ्ट पर्टिकुलर चैनल में हमारा ये माइक्रोफोन अभी लगा हुआ है। अभी रिकॉर्डिंग करेंगे तो रिकॉर्डिंग होने लग जाएगा, रिकॉर्डिंग हो रहा है और हम सुन सुन भी सकते हैं। जैसे कि रिकॉर्डिंग करेंगे तो रिकॉर्डिंग होने लग जाएगा, रिकॉर्डिंग हो रहा है और सुन सकते हैं। तो ये छोटा सा प्रॉब्लम था, ये हम बहुत बार आ, बात किया है इसके ऊपर थोड़ा सा, जैसे कि हो सकता है आप नया है हमारा चैनल में, पिछला कुछ वीडियो शायद देखा नहीं है इसलिए इस टाइप का क्वेश्चन किया है, तो फिर भी हम बोल दिया है, आप लोग थोड़ा सा एक बार ट्राई करके देख लिया, देख ले, लेना, क्योंकि जिसका पास एक प्रॉब्लम हो रहा है। तो ये तो एक नंबर प्रॉब्लम। दो नंबर प्रॉब्लम है क्या ना, बेसिकली कोई इफेक्ट लगाने के बाद, जैसे कि जब हम लोग कोई इफेक्ट लगा रहा है, लगाने के बाद लेटेंसी हो रहा है, जैसे कि जो एक बोला है, जैसे टी रेक्स का कोई इफेक्ट लगाया है, टी आर बोल के जो हम लोग इफेक्ट, जैसे कि ये वाला, ये वाला इफेक्ट टेप मशीन, अच्छा टी आर एस फाइव, इसको, इसको लगा रहा है, ठीक है। तो ये वाला जो है इस, इसको, इसको जब लगा रहा है टी रेक्स का, तो ये पर्टिकुलरली हल्का सा लेटेंसी ले रहा है। तो लेटेंसी कैसे ले रहा है हम लोग देख, देख लेंगे, mixer में चला जाएंगे, mixer में जाके अगर हम लोग देखेंगे तो इसमें 13.5 मिली सेकेंड लेटेंसी ले रहा है इसमें इंसर्ट में। तो 13.5 मिली सेकेंड अगर ले रहा है तो अगर हम इसको ये पर्टिकुलर जो बटन, जो कंस्टेंट डिले कंपेंसेशन जो बटन है, इसको अगर इनेबल करेंगे तो देखिए ये, ये हाइड हो गया। मतलब पर्टिकुलरली इस टाइप का ये बटन को अगर हम लोग इनेबल करें तो ये इफेक्ट बंद हो जा रहा है, मगर इसको अगर रख के हम लोग काम करना चाहते हैं तो रिवर्स करना पड़ेगा। जैसे कि जितना मिली सेकेंड आपको दिखा रहा है इसमें ये हो, मतलब देने का कारण से जितना मिली सेकेंड दिया 13.5 मिली सेकेंड लेटेंसी हो रहा है, तो आपको इधर पर्टिकुलरली माइनस थर्टीन पॉइंट फाइव मिली सेकेंड करना पड़ेगा, तो ये पर्टिकुलर लेटेंसी ऑफ हो जाएगा। तो ये हो गया जो कमेंट था उसका हिसाब से हम बोल रहे हैं। आज हम एक नया चीज़ दिखाने के लिए आप लोगों को जा रहा है, जैसे कि एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जिसमें आप लोगों का काम बहुत आसान हो जाएगा। इस टाइप के ट्यूटोरियल पहले हम कुछ नहीं दिया है, फिर भी इसका एक सीरीज़ हम चालू करेंगे, क्योंकि जो लोग एडवांस लेवल में काम करता है, बेसिकली एक दिन में बहुत सारा गाना देना पड़ रहा है, कंपोजिशन करके देना पड़ रहा है, और, और वो भी अच्छा क्वालिटी वाला, तो मीडी में काम करना पड़ता है। मीडी में काम करना पड़ता है मतलब मीडी में आप लोग प्रोग्रामिंग करते हो, उसके बाद ऑडियो कन्वर्शन करते हो, कन्वर्ट करके वो ट्रैक को बनाते हो। तो हम एक थोड़ा सा एग्जांपल दे रहे हैं, जैसे कि हम ये पर्टिकुलर कीजोन क्लासिक जो हमने लिया है, फ्री सॉफ्टवेयर है, इसमें खूब बजा रहा है, कुछ बजा दिया, ठीक है। अभी इसको हम लोग कुछ भी चेंज अगर हम चाहें, जैसे कि अगर हम लोग बोलना चाहते हैं ये ये जो जगह है इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। इसमें जो जितना सारा नोट्स हम लोगों ने बजाया है इसके अंदर से हम लोग अगर जी नोट को ऑफ करना चाहते हैं, जी नोट को डिलीट करना चाहते हैं, तो ये तो छोटा जगह बजाया है, इसको सिलेक्ट करके हम लोग जी नोट को डिलीट कर सकते हैं। ऐसा ऐसा करके ये जो ये जो लाइन है इसको डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। मगर ये अगर पूरा गाना में हो जाएगा तो उसमें एक ऑप्शन लगता है, जैसे कि जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसफॉर्म। ट्रांसफॉर्म मिडी का अंदर मिलता है, आ, इसमें हम लोग Logical Editor हम लोग बोल सकते हैं। इसमें बहुत कुछ हम लोग कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम लोग आ, कुछ आ, जैसे मान लीजिए इसमें ट्रांसफॉर्म जो ऑप्शन है इसको हम, हम लोग अगर सिलेक्ट करना चाहते हैं, अगर सिलेक्ट करना चाहते हैं जैसे कि equal to G two pitch correction, इसमें बहुत सारा लॉजिकली कंसेप्ट है, जैसे कि पोजीशन, कोई नोट का पोजीशन चेंज करने के लिए पर्टिकुलरली पोजीशन ऑप्शन देना पड़ता है। तो इसमें दो पार्ट होता है। दो पार्ट में क्या है, ये है आपका पर्टिकुलर आप क्या चाह रहे हो, ये ऊपर का पार्ट, और नीचे का पार्ट क्या है, क्या होगा। जैसे कि दो अलग अलग पार्ट है। ऊपर में प्रोग्रामिंग बोलना पड़ेगा, जैसे कि किस टाइप का पिच को आप करना चाहते हो। ओनली पिच नहीं है, बहुत सारा ऑप्शन भी है इसमें। पिच है, लेंथ है, वैल्यू है, वैल्यू टू है, चैनल है, टाइप है, प्रॉपर्टी है, वैल्यू थ्री है, लास्ट इवेंट है और कॉन्टेक्स्ट वेरिएबल है। तो इसमें अगर हम लोग वैल्यू को सिलेक्ट करें तो ये, ये जगह पर वैल्यू आ जाएगा। तो वैल्यू इक्वल टू हम लोग कुछ भी कर सकते हैं, जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं जी टू, नहीं तो एफ थ्री, एफ थ्री, ऐसा ऐसा कुछ वैल्यू हम लोग किया है। तो एफ थ्री इसमें थोड़ा सा डैश देना पड़ेगा, एफ थ्री किया है। तो अभी ये वैल्यू को लेके हम लोग क्या करना चाहते हैं, तो वो हम लोग अगर सिलेक्ट करना चाहते हैं तो अगर इसको सिलेक्ट अप्लाई करेंगे तो एफ थ्री सिलेक्ट हो जाएगा। तो पर्टिकुलरली ये पिच का दिया हुआ है, इसका लेंथ भी हम लोग कर सकते हैं। इसका हम एक एक करके करके दिखाएंगे, जैसे कि इसका हम पहले इसको बोल रहे हैं बेसिकली, तो ये इसको हम लोग चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज कुछ प्रीसेट्स कुछ दिया हुआ है, जैसे कि आ, हम लोग अगर नोट एक्सटेंशन कुछ भी, मतलब जैसे कि एकदम प्रोग्रामिंग लिखा हुआ है, डिलीट इवेंट, नहीं तो किल नोट्स सी मेजर, ठीक है, किल नोट्स सी मेजर अगर अप्लाई करेंगे तो कुछ सी मेजर का नोट्स डिलीट हो जाएगा। जैसे कि जिस टाइप का प्रोग्रामिंग दिया हुआ है तो उस टाइप का प्रोग्रामिंग सिलेक्ट हो जाएगा। तो इसमें इसमें नीचे का जो ऑप्शन है, जैसे कि डिलीट का ऑप्शन है, ट्रांसफॉर्म है, इंसर्ट है, इंसर्ट एक्सक्लूसिव, कॉपी है, extract to track, select, extract to lane, length and और डिलीट का ऑप्शन है, डीसिलेक्ट, सॉरी डीसिलेक्ट का ऑप्शन है। तो ये हम लोग यूज़ कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो थोड़ा सा एक एग्जाम्पल देके बोल रहा है, जैसे कि हम लोग कैसे इसको करेंगे।
तो हम लोग चालू करते हैं। जैसे कि देखिए पहले इसको रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो दो जगह पर कुछ है नहीं, हम लोग इसको आ, नया टाइप का मतलब नया एक कंपोजिशन करना चाहते हैं, जैसे कि अपना खुद हिसाब से, जैसे जितना सारा एफ थ्री है वो हम सिलेक्ट करना चाहते हैं। तो एक कमांड से तो कैसे करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, type equal type is equal to note, मतलब ये पहले का जो कमांड है, जो फिल्टर टारगेट जो है, पर्टिकुलरली फिल्टर टारगेट किसका साथ इक्वल होगा, तो फिल्टर टारगेट इक्वल होगा नोट का हिसाब से। अभी नेक्स्ट लाइन में हम लोग नोट लिखेंगे, कौन सा नोट को हम लोग करना चाहते हैं। तो फिर से इंसर्ट कर रहे हैं, type is equal to value, value हम लोग करते हैं इक्वल टू एफ थ्री, ठीक है, एफ थ्री हम डाल देते हैं। तो जितना सारा पहले का लाइन में लिखा हुआ है type is equal to type equal to note, note को हम लोग सिलेक्शन करेंगे। आ, उसके बाद पिच, जैसे कि pitch equal to F three, जितना सारा एफ थ्री है उसको हम लोग सिलेक्ट करेंगे और नीचे में सिलेक्ट हो, होना चाहिए। अप्लाई करेंगे तो देखिए एफ थ्री जितना सारा है वो सिलेक्ट हो गया है। देखिए चार एफ थ्री है, चार सिलेक्ट हो गया। अगर हम ए थ्री करेंगे तो ए थ्री अगर इसको करेंगे तो इसको अगर सिलेक्ट करेंगे तो नॉर्मली जितना सारा ए थ्री है तो ए थ्री सिलेक्ट हो जाएगा। तो किस लिए ये लगता है बेसिकली, अगर इसको सिलेक्ट सिलेक्ट करके अगर डिलीट हम लोग करना चाहते हैं एक टाइम में एकदम चुटकी से डिलीट हो जाएगा, एकदम सिंपल सा प्रोसेस। और भी बहुत सारा प्रोसेस है, जैसे कि इसका पिच का करेक्शन, पिच का जगह में हम लोग दूसरा कुछ लगा सकते हैं। जैसे कि पहले तो हम लोग लगाया है इसको value is equal to C two, pitch का करेक्शन में लेंथ हम लोग कर सकते हैं, जैसे कि लेंथ कितना कितना लेंथ सेकंड्स में अगर हम लोग जाएंगे सेकंड्स में कर सकते हैं, सैम्पल्स में जाएंगे सैम्पल्स कर सकते हैं, फ्रेम में जाएंगे फ्रेम में भी कर सकते हैं। तो ये ज़्यादातर लगता है बेसिकली जो लोग वीडियो देख के ऑडियो का प्रोजेक्ट करते हैं, तो पर्टिकुलर लेंथ का जगह सिलेक्ट करने के लिए ये पर्टिकुलर प्रोग्रामिंग लगता है। उसके बाद अगर हम लोग जाएंगे वैल्यू, वैल्यू तो आप लोग जानते हैं अभी अभी दिखाया है वैल्यू टू, इसमें भी वेलोसिटी का हिसाब से हम लोग जाएंगे। जैसे कि वेलोसिटी इक्वल टू, पहले ये वेलोसिटी देने से पहले आप लोगों को पहले वैल्यू करना पड़ेगा, कौन सा वैल्यू का वेलोसिटी आप लोग डालना चाहते हैं। जैसे कि ए थ्री अगर हम लोग करेंगे, नहीं तो सी टू करेंगे, सी टू ए थ्री करते हैं, ठीक है, ए थ्री, ए थ्री का वैल्यू हम लोग सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद फिर इंसर्ट करना पड़ेगा इसका हम लोग वेलोसिटी, जैसे कि value two, velocity equal to हम लोग करना चाहते हैं वन ट्वेंटी सेवन। तो अगर करेंगे तो इसको अप्लाई अगर करेंगे तो ए थ्री का जितना सारा ए थ्री है वन ट्वेंटी सेवन वैल्यू हो गया, सॉरी ए थ्री ये वाला वैल्यू है, आ, कितना वो आया है इसका सिक्सटी थ्री आया है। एक मिनट इसको थोड़ा सा ना देखना पड़ेगा एक बार। Equal to bigger, bigger than less than less equal to आउटसाइड रेंज इक्वल टू ही करते हैं, पहले 50 करते हैं, अप्लाई, इसमें ट्रांसफॉर्म करते हैं, अप्लाई इक्वल टू, अच्छा इसको थोड़ा सा सिलेक्ट करते हैं, एक मिनट देख लेते हैं। पहले इसको सिलेक्ट कर, वेलोसिटी में थोड़ा सा डिफिकल्ट है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, जैसे कि type equal to, type is equal to note, मतलब नोट का हम लोग सिलेक्ट कर रहे हैं, जैसे कि कौन सा नोट हम लोग डालना चाहते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, जैसे कि उसमें वैल्यू का जो इवेंट ट्रांसफॉर्म एक्शन जो है वैल्यू, इसको सेट टू फिक्स्ड वैल्यू 120, 100, नहीं तो पहले 50 करते हैं, 50 करते हैं, इसको अप्लाई करते हैं, देखिए 50 हो गया, ये सब 50 हो गया। अभी इसको 127 अगर करेंगे तो 127 हो जाएगा, इसको अप्लाई करेंगे 127 हो गया। तो देखिए ये आ, हमको भी थोड़ा थोड़ा देखना पड़ता है, क्योंकि बहुत बहुत सारा इसका ऑप्शंस दिया हुआ है, आप लोग थोड़ा सा ट्राई करके देख लेना, बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। अगर कोई भी ऑप्शन को अगर आप लोग यूज़ करोगे तो कुछ कुछ जो डेली का बेसिस में लगता है उस टाइप का कुछ ऑप्शंस आप लोग देख देख कर रखना। इसमें क्या होगा, इसमें आप लोगों का काम करने में ज़्यादा सुविधा हो जाएगा। ट्रांसफॉर्म logical editor बहुत ही इंपॉर्टेंट एक जगह है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट में दूसरा जगह पर चला जाता है, क्योंकि इसको अंडू अंडू कर देते हैं, हाँ ऐसा टाइप का किया है। अच्छा अभी देखिए छोटा मोटा कुछ प्रॉब्लम, जैसे कि हमको इंस्टॉल वेब्स कैसे इंस्टॉल करते हैं वो हमको बोला गया है, मगर हम वेब इंस्टॉल ऐसा आ, दिखा नहीं सकते। बेसिकली क्रैक वर्जन कोई चीज़ हम इधर से दिखा नहीं सकते, चैनल में नहीं दिखा सकते, जस्ट हम आइडिया दे सकते हैं। जैसे कि जब हम लोग वेब को वेब्स को इंस्टॉल करोगे पूरा प्रोसेस को ऑफलाइन करना पड़ेगा और अपने आप वेब्स का कोई अलग से cubase 12 में दिखाना नहीं पड़ेगा, अपने आप ऐड हो जाएगा, कोई दिखाना नहीं। अगर दिखान मतलब अगर नहीं आए तो उसका बात अलग है, मगर नॉर्मली होता नहीं है ऐसा। दूसरा प्लगइन्स हो जाता है, ऐड हो जाता है, वेब्स अपने आप हो जाता है। कौन सा कौन सा नहीं होता, जैसे कि जितना सारा वी एस टी टू, अभी वी एस टी टू चलता नहीं है, वी एस टी टू प्लगइन जितना सारा होता है, V S T two, V S T two Cubase five और cubase 12 में, cubase फोर, Nuendo फोर में चलता था, अभी सब वी एस टी थ्री हो गया, मतलब अपग्रेड होकर थ्री हो गया। तो इसके लिए अलग से आप लोगों को दिखाना नहीं पड़ेगा। जो लोगों का मशीन में प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे कि cubase खुलने में दिक्कत हो रहा है, cubase हैंग कर जा रहा है, cubase खुल नहीं रहा है, Nuendo खुल नहीं रहा है, तो वो शायद आप लोगों का मशीन में ओनली एक डी ए डब्ल्यू इंस्टॉल नहीं है, बहुत सारा डी ए डब्ल्यू इंस्टॉल कर कर रखा है। इधर फ्रूटी लूप है, उसका साथ एबल्टन भी रखा है, उसका साथ शायद Nuendo फोर रखा है, उसका साथ Nuendo टेन रखा है, cubase का ट्वेल्व रखा है, फिर cubase का फाइव रखा है। तो इतना सारा जो जब डी ए डब्ल्यू एक ही जगह से होता है तो शेयर हो जाता है, कुछ कुछ फाइल शेयर होके ऐसा बन जाता है, जैसे कि cubase 5 अचानक से बंद हो गया, खुल मतलब नहीं खुल रहा है, ऐसा ऐसा भी हो सकता है। तो इसीलिए कोई भी एक और दो इंस्टॉल करके रखो, बाकी जितना सारा जो यूज़ नहीं हो रहा है उसको हटा दो। ये कर, करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और कुछ कुछ है जैसे कि वीएसटी जो इंस्टॉल करके, जैसे कि डीएलएल फाइल को कॉपी करके डालना पड़ता है। जैसे अगर हम लोग चाहें तो इसमें अगर जो पुराना Nuendo 4 का जो इफेक्ट प्लगइन है वो प्लगइन अगर डालना चाहते हैं तो पर्टिकुलरली एक जगह पर कॉपी पेस्ट करने से हो जाएगा। जैसे जो लोगों का बहुत ही मनपसंद जो दो फाइल है, जैसे कि रिवर्ब ए रिवर्ब बी बोल के जो है, डिले जो बोल के है पुराना जो cubase Nuendo 4 में चलता था, मगर cubase 3 में जो चलता है वो 12 में नहीं आएगा, वो आप लोग आप लोगों को 5 में यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि 12 64 बीट हो गया है, 64 बीट में ऐसा नहीं चलेगा। 64 बीट में जितना सारा 32 बीट का फाइल्स है वो नहीं काम करेगा। ठीक है, हो गया। अच्छा, उसके बाद छोटा सा एक चीज़ हम देखे आ रहा है, जैसे कि अगर इसमें मान लीजिए हम एक इधर से इतना दूर तक एक ये ले लिया, जैसे कि ग्रिड को ऑन करके ये हम लोग एक जोन क्रिएट कर लिया, 1 2 3 4 बार का जोन क्रिएट कर लिया। ठीक है, इसमें हम एक डबल क्लिक कर रहे हैं और इसमें पर्टिकुलरली एक हम मिडी नोट को इंसर्ट कर रहे हैं, मिडी नोट सी थ्री में कर रहा है, सी थ्री में कर रहे हैं। हम किसका वैल्यू हिसाब से करते हैं, अब हम इसको ऑफ करके करते हैं, जैसे कि इसका जो वैल्यू होगा एक ही फाइल में पूरा पूरा एक, ठीक है। अभी क्या है, इधर सुविधा के इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, तो ये वाला जो है इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। हाँ, अभी हम लोग स्नैप को ऑफ करके, स्नैप को सब स्नैप को ऑन करके और ग्रीड को जैसे कि क्वांटाइजेशन को ऑन करके अगर हम लोग इसको स्प्लिट करने के लिए जाएंगे, 32 में वन बाई सिक्सटीन ही कर रहा है, स्प्लिट करने के लिए जा रहे हैं। अगर ऑल्ट प्रेस करके अगर हम लोग करेंगे तो इधर क्या हो रहा है, जितना सारा 32 16 क्वांटाइजेशन में जितना सारा बिट जितना सारा ये है, जैसे कि 16 क्वांटाइजेशन में जितना मेजरमेंट होता है तो उसका हिसाब से पूरा एकदम सीरियली कट गया है। तो इसमें क्या सुविधा होगा, अगर आप लोग करना चाहते हो, जैसे कि ये इसको थोड़ा सा हाई हेट का हिसाब से यूज़ कर सकते हो, इसमें आप लोग एरो प्रेस करके, एरो एरो नहीं सॉरी, इसको एक एक करके प्रेस करके आ, इसको हाई हेट एक ओपन एक क्लोज ओपन एक क्लोज ऐसा ऐसा कर, कर सकते हो। नहीं तो ट्रांसफार्मर का जो सुविधा है जो हम हमने अभी दिखाया है पर्टिकुलर logical editor, इसको भी यूज़ करके आप लोग इसको थोड़ा सा ऊपर नीच ऊपर नीच कर सकते हो एक ही कमेंट से, ऐसा कर सकते हो। तो जब भी कोई अब आप लोग अगर इसको स्नैप को ऑफ करके, जैसे कि हम इसमें काट रहे हैं, पूरा एक लाइन कर रहे हैं, अगर इसको हम लोगों को चाहिए जैसे कि वन बाई फोर का हिसाब से अगर चाहिए तो इसमें हम लोगों को ऐसा ऐसा करके काटना नहीं पड़ेगा, बार बार इसको काटना पड़ेगा नहीं पड़ेगा, ऐसा ऐसा करके करना नहीं पड़ेगा। एक को क्लिक करेंगे, ऑल्ट प्रेस करके ऑटोमेटिकली पूरा कट जाएगा वन बाई फोर क्वांटाइजेशन में। तो कट गया है। अभी इसका हिसाब से आप लोग सजा लो किधर क्या रहना चाहिए, किधर क्या होना चाहिए, उसको हिसाब से छोटा सा बिट्स बनाने के लिए इतना आसान हो जाएगा। आप लोग बहुत ही ये शॉर्टकट तरीके से, बहुत अच्छा तरीके से आप लोग ये काम कर सकते हो। तो ये एक ओवरऑल एक्चुअली ये वीडियो तो नॉर्मली हम सोचा था आज कुछ प्लगइन्स के बारे में बोलेंगे, जैसे कि किस टाइप का प्लगइन्स अभी नया चल रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है, और जो प्लगइन्स में अब जो प्लगइन आप लोग यूज़ करने से, आप लोगों को यूज़ करने से बहुत ही जल्दी mixing mastering का काम आधा तो बन बन ही जाएगा। तो उस टाइप का प्लगइन हम सोचा था इस इस टाइप का करेंगे, मगर बहुत सारा कमेंट हम देखा है तो कमेंट का हिसाब से ही हम थोड़ा सा logical editor छोड़ के हम जस्ट आप लोगों को बोला है, जैसे कि ये बंगाली में दिया है दादा रिकॉर्ड होচ্ছে ना केन, तो वो थोड़ा सा आप इधर से जान पाओगे। और इसमें during the export time, export का टाइम का हिसाब से हम थोड़ा सा बोल दे रहे हैं आप लोगों को, जब आप लोग एक्सपोर्ट करोगे तो इसका वैल्यू जो एल यू एफ एस का जो वैल्यू है, L U F S value minus eleven रखो, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस इलेवन जब एक्सपोर्ट होके जाएगा वो माइनस ट्वेल्व में बन जाएगा। माइनस टेन भी रख सकते हो, प्रॉब्लम कुछ नहीं है, मगर उतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा लो में करना नहीं चाहिए, जैसे कि माइनस सिक्स माइनस सेवन ऐसा करना नहीं चाहिए जिसमें साउंड को अलाउ ना करे। मतलब अगर स्पॉटिफाई में जाओगे, अगर एप्पल Music में जाओगे, यूट्यूब में जाओगे तो अलाउ नहीं करेगा, ऑटोमेटिकली उधर का जो Logical Editor दिया हुआ है ऑटोमेटिकली कंप्रेस होके वो माइनस थर्टीन में बन जाएगा। तो इसीलिए उस टाइम में देख के ही करना है, जैसे कि पर्टिकुलरली यूट्यूब जो एडिट कर रहा है वो एडिट से पहले ही आप ठीक से कर दो, उसमें एडिट नहीं आएगा, एडिट करना नहीं पड़ेगा। सर मैं एक आ, मैं एक ट्रैक बनाना चाहता हूँ, आपसे बना देंगे? हाँ बना देंगे, मगर थोड़ा टाइम <laughs> लगता है, जो टाइम लग जाएगा ज़्यादा। तो हमारा जो नंबर है व्हाट्सअप करना। उसके बाद Nuendo फोर का डबल डिले का इफेक्ट की वस्तु, इसका हम बोलेंगे, इफेक्ट के बारे में हम बोलेंगे, आ, क्योंकि इफेक्ट प्लगइन का सोचा था हम देने के लिए, मगर बहुत सारा लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है, तो उस इसका हिसाब से हम ये ट्यूटोरियल दिया है।
तो हर टाइम आप लोगों को ये सब चेक करना है, जैसे कि इंसर्ट क्या है, सेंड क्या है। और एक बात है, जैसे कि मान लीजिए हम एक आ, एक ऑडियो ट्रैक ले लिया, ठीक है, छः सात नौ ऑडियो ट्रैक ले लिया, एड ट्रैक, तो नौ ऑडियो ट्रैक हो गया। अभी ये जो जितना सारा नौ ऑडियो ट्रैक है इसमें इंसर्ट में नहीं तो सेंड में अगर हम लोग कुछ डालना चाहते हैं तो हम लोग डाल सकते हैं बहुत आसानी से एक ही टाइम में। तो इंसर्ट में हम दिखा रहा है, जैसे कि इसको सिलेक्ट करके हम शिफ्ट को प्रेस करके हम लोग सिलेक्ट कर लिया है। अभी ऐड ट्रैक में हम लोग जाएंगे, देखिए effects channel to select, effects channel to selected channels. तो हम लोग effects जैसे कि इको हुआ है हम देना चाहते हैं इंसर्ट में, तो इसको अगर क्लिक करेंगे तो जितना सारा चैनल है सभी चैनल में देखिए ये इंसर्ट नहीं सेंड में इको बाय ऐड हो गया है जितना सारा चैनल। अगर mixer में हम लोग जाएंगे तो देख पाएंगे, जैसे जो हम लोग इधर से इंसर्ट में जो लगाया है ये वाला खोलता है, देखिए जितना सारा चैनल है सब चैनल में लग गया है। तो ऐसा करके अगर हम लोग कोई भी पर्टिकुलरली इसको अगर ऑफ कर देंगे, इसको अगर म्यूट कर देंगे तो जितना सारा सेंड इफेक्ट है सब बंद हो जाएगा, एक ही एक ही बटन से बंद हो जाएगा, क्योंकि ये काम नहीं करेगा। आ, क्योंकि मेन जो चैनल से जो राउटिंग हो रहा है वो राउटिंग का चैनल बंद हो गया है, तो ये इसको ऑफ कर देने से हो जाएगा। इस टाइप का प्रोग्रामिंग इंसर्ट में भी होता है, सेंड में भी होता है। और आ, ऐसा कुछ कमेंट है जैसे कि मैक्रो, मैक्रो का ट्यूटोरियल हम कभी दिया नहीं है, मैक्रो का ट्यूटोरियल भी हम दे देंगे। जैसे कि आप लोग बना सकते हो, बना के प्रोग्रामिंग करके रख सकते हो। जैसे कोई भी एक बटन प्रेस करोगे तो अपने आप वो इंसर्ट में आ जाएगा, अपने आप आ, कुछ इफेक्ट प्लगइन आ जाएगा। तो ऐसा टाइप का भी कर सकते हो। कोई भी जगह म्यूट करना है, कोई भी जगह साइलेंस करना है, सब कुछ कर सकते हो। तो एक अल्टीमेट लेवल तक आ, कुछ चीज़ आप लोग अगर ध्यान में रखोगे तो cubase में कोई भी ट्रैक बनाना कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, बहुत आसानी से बना सकते हो। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video. Please share, subscribe my channel और शेयर द वीडियो लिंक. कल से हम लोग थोड़ा सा कुछ इफेक्ट प्लगइन के बारे में बातचीत करेंगे, जो प्लगइन डे बाय डे हम लोगों को काम में लगेगा और बहुत सारा अपग्रेड भी हो रहा है प्लगइन का, जो प्लगइन अपग्रेडेशन क्या क्या हुआ है उसका बारे में भी बातचीत करेंगे। Thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए साउंड नॉलेज को और करें अपने Music Composition का सपना साकार। Download the app now.